Hello guys, welcome to tasty food and foodie. आज हम आपके लिए लेकर आए हैं गुड़ वाले आंवला का अचार। तो फ्रेंड्स, ये अचार बहुत ही टेस्टी है और रेसिपी आपको बहुत पसंद आने वाली है, क्योंकि ये रेसिपी जितनी सिंपल है, खाने में ये अचार उतना ही टेम्पटिंग है और ये अचार ख़राब भी नहीं होता, काफ़ी महीनों तक चल जाता है। तो फ्रेंड्स, अगर रेसिपी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, हम कढ़ाई में डालेंगे सूखी लाल मिर्ची, एक तेज पत्ता, दो बड़ी इलायची और थोड़ी सी दालचीनी। और फ्रेंड्स, हम इसमें डालेंगे जीरा दो चम्मच के करीब। तो फ्रेंड्स, मसाले कम ज़्यादा आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कर सकते हो। तो गैस को करेंगे ऑन, तो इसे हल्का सा भूनेंगे और साथ में ही हम इसके डाल देंगे दो चम्मच के करीब सौंफ। फ्रेंड्स, इसमें आप काली मिर्च डाल सकते हो, लेकिन मैं इसमें कुटी हुई काली मिर्च ही डालूंगी, तो मैं एंड में डालूंगी जब ये अच्छे से रोस्ट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, मैंने जैसे आपको बताया है कि मसाले की मात्रा आप कम ज़्यादा और एक्स्ट्रा भी कर सकते हो, क्योंकि मैंने ज़्यादा मसाले नहीं डाले, लेकिन इतने मसालों से ही ये अचार बहुत ही टेस्टी बन जाएगा। तो जब अच्छे से ये भून जाए, इसे करीब तीन से चार मिनट लगेंगे सेम आंच पर, और जब इसकी अच्छी सी खुशबू आने लग जाए तभी इसमें डाल दें काली मिर्च। तो इसे एक से दो मिनट चलाएं और फिर इसे पीस लें और पैन में डालें आंवला। तो फ्रेंड्स, इस तरह से आंवला डालें, कोई उबालने की ज़रूरत नहीं, कोई स्टीमर में रखने की ज़रूरत नहीं, कढ़ाई में डालें जिस कढ़ाई में आप अचार बना रहे हो। तो मैं इसमें इतने पानी का यूज़ करूँगी, एक बार इतना डाल दूँगी और फिर बाद में यूज़ करूँगी। तो फ्रेंड्स, इसे ढक कर पकाएंगे बिल्कुल जब तक ये अच्छे से सॉफ्ट नहीं हो जाते। तो इस तरह से एक बार चलाएं और इसे कवर कर दें। तो फ्रेंड्स, इस प्रोसेस को 10 मिनट लगेंगे। आंवला जो है हमारे अच्छे से सॉफ्ट हो जाएंगे, तो इसे ढक कर पकाएं। तो बीच में इसे एक बार चेक कर लें। तो ये हाफ कुक कुक हो चुके हैं। तो इसमें मैंने बचा हुआ पानी डाल दिया है ताकि हमारी जो आंवला है जले ना, और इसे फिर से कवर कर लेंगे। तो ये देखिए, आंवला जो है रेडी हो चुके हैं, अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। इसके बीज जो है अलग हो रहे हैं दबाने से। तो हम अब हम इसे ठंडा कर लेंगे और इसके बीज जो है अलग कर लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, आंवला ठंडा हो चुका है। तो इस तरह से मैंने इसके बीज जो है निकाल दिए और इस तरह से रेडी कर लिया है। तो फ्रेंड्स, उसी पैन में हम डालेंगे देसी घी। तो ये एक चम्मच के करीब देसी घी है, ज़्यादा डालने की ज़रूरत नहीं है, इसी से ये काफ़ी अच्छा अचार बन जाएगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मसालों में कलौंजी और सौंफ पसंद है तो आप इस घी में डाल सकते हो, लेकिन मुझे सौंफ पसंद नहीं है साबुत, तो इसलिए मैंने मसाले में डाली है। तो इसमें आंवला डालकर इसे अच्छे से इस तरह से फ्राई करेंगे।
ताकि इसकी जो, इसमें जो नमी है, पानी की थोड़ी सी जो मात्रा आपको लग रही है तो बिल्कुल अच्छे से सुखा ले, अच्छे से ड्राई हो जाए, ताकि हमारा अचार बिल्कुल ख़राब ना हो। जब फ्रेंड्स इसे दो से तीन मिनट हो जाए तभी इसमें डालें मसाले। ये बिल्कुल अच्छे से ड्राई हो चुके हैं तो मैंने एक चम्मच भरकर लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच गरम मसाला और एक चम्मच भरकर नमक डाला है। तो फ्रेंड्स इसमें हम अब डालेंगे हमारे पीसे हुए मसाले जो हमने ड्राई रोस्ट किए थे। तो मैंने वो मसाले इसमें दो चम्मच के करीब बन गए थे, वो इसमें डाल दी, जिससे बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा अचार का। तो इसे अच्छे से करें मिक्स। तो फ्रेंड्स अगर आप इसमें हल्दी ऐड करना चाहते हो तो बिल्कुल थोड़ी सी मात्रा में हल्दी ऐड कर सकते हो। तो इसे अच्छे से मिक्स करें। तो मैंने इसमें हल्दी ऐड की है बिल्कुल थोड़ी सी। इस तरह से आप स्किप भी कर सकते हो हल्दी को, लेकिन हल्दी से अचार जो होता है काफ़ी बढ़िया रहता है क्योंकि ये ख़राब नहीं होता। तो इसे अच्छे से मिक्स कर लें और इसे कम से कम दो से तीन मिनट मीडियम आंच पर अच्छे से मसालों को पका लें। उसके बाद ही इसमें गुड़ डालें। तो मैंने जितने आंवला लिया है उससे बिल्कुल थोड़ी मात्रा कम में गुड़ लिया है। तो मेज़रमेंट के अकॉर्डिंग अगर आपका एक बड़ा बाउल आंवला का है तो आप उसका पौना गुड़ इसमें यूज़ कर सकते हो, लेकिन अगर आपको मीठा पसंद है तो सेम मात्रा में भी गुड़ यूज़ कर सकते हो। तो इस तरह से इसे पकाएं जब तक ये अच्छे से मेल्ट नहीं हो जाता। तो फ्रेंड्स कई लोग क्या करते हैं, इसमें पानी डालकर इसे मेल्ट करते हैं, तो बिल्कुल ना ऐसा करें क्योंकि इससे अचार ख़राब जल्दी हो जाएगा। तो इसी तरह से सेम आंच पर गुड़ को मेल्ट करें। देखिए आप ही देखिए ये अब लूज़ हो रहा है ना अच्छे से, कितना ड्राई था। तो ये देखिए हमारा गुड़ जो है मेल्ट हो रहा है। तो इसे हम ज़्यादा नहीं पकाएंगे, जस्ट मेल्ट होने तक ही पकाएंगे। तो गुड़ इस तरह से टूट रहा है, तो इसे कम से कम तीन से चार मिनट लगेंगे मीडियम आंच पर, क्योंकि आंवला हमारा ऑलरेडी बना हुआ है, बस हमें गुड़ को मेल्ट करना है। तो फ्रेंड्स आप चाहें तो इसमें चीनी ऐड कर सकते हो गुड़ की जगह पर, लेकिन गुड़ से ये बहुत ही टेस्टी बनता है अचार, सर्दी में बहुत बढ़िया लगता है। तो ये अचार अब परफेक्टली रेडी है। I hope guys आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को, ताकि मैं आपके लिए इजी और हेल्थी रेसिपीज़ लेकर आती रहूँ। तो फ्रेंड्स मेरी रेसिपी में हमेशा परफेक्टली वैसे ही आपकी बनेगी, तो ये मेरा वादा है आपसे। तो ये रेसिपी आप अपने फ्रेंड्स और फैमिली को ज़रूर शेयर कीजिए और ख़ुद भी ट्राई कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।